जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में सीखेंगे tally prime में actual बिल एंड क्वांटिटी पे कैसे वर्क करते हैं। Buy one get one free, अगर कोई सामान हम खरीद रहे हैं उसमें कुछ सामान अगर फ्री में दिया जाए तो उसकी एंट्री tally prime में कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको tally prime में कंपनी बना लेनी है, F11 press करना है और यहाँ से आपको एक ऑप्शन दिखेगा use separate actual bill quantity column in invoice. ये ऑप्शन बाय डिफ़ॉल्ट नो रहता है, इस ऑप्शन को आपको यस करना है और इंटर करने के बाद इसे एक्सेप्ट कर लेना है। जब आपकी एंट्री एक्सेप्ट हो जाएगी, अब आपको कोई भी परचेज या सेल्स की एंट्री करेंगे वहाँ पे buy one get one free की एंट्री कर पाएंगे। इसके लिए आपको जाना है वाउचर में। वाउचर में जाने के बाद परचेज के लिए F9 press करना है, परचेज खुलेगा। अब परचेज का यहाँ पे क्वांटिटी का अगर देखेंगे डिस्प्ले तो यहाँ पे actual और बिल्ड दो भागों में बटा होगा। जैसे for example supply invoice number हम डाल लेते हैं, डेट डाल लेते हैं, पार्टी नेम हम कैसी डाल लेते हैं और इंटर कर लेते हैं। इंटर करने के बाद नीचे आएंगे तो एक परचेज का लेजर बनाना पड़ेगा, तो हम एक परचेज का लेजर बना लेते हैं। अब ये परचेज का लेजर है, अंडर ग्रुप परचेज अकाउंट में जाएगा तो इसे हम परचेज अकाउंट में डाल लेंगे। इंटर करने के बाद type of ledger not applicable, GST भी हम यहाँ से अप्लीकेबल रख लेते हैं और टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स को सेलेक्ट करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब नेम ऑफ आइटम कौन सा आइटम है, तो यहाँ पे हम ऑल्ट और सी बटन को प्रेस करेंगे और एक बना लेते हैं साबुन का नाम, जैसे रीन, इंटर करते हैं। प्राइमरी में डालते हैं कैटेगरी not applicable, unit हम इसे पीस में बेचने वाले हैं तो क्रिएट में जाते हैं और एक PCS का सिंबल बना लेते हैं, पूरा नाम PICES डाल लेते हैं और इंटर करने के बाद यूनिक कोड भी हम PCS को सेलेक्ट कर लेंगे। नंबर ऑफ डेसिमल पहले 0 रहेगा और इसे हम इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद हम इसे फाइनली एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो क्वांटिटी पूछेगा actual, तो actual में अगर हम दो पीस ले रहे हैं जिसमें बिल्ड कितना रहेगा, 1 रहेगा, मतलब एक इंक्लूड रहेगा, मतलब दो पीस में एक फ्री रहेगा आपका। रेट अगर हम 20 रुपये लगा रहे हैं यहाँ पे तो आपका 20 रुपये से एक का ही प्राइस आएगा, मीन्स एक दो पीस आपको actual में मिलेगा लेकिन प्राइस आपका एक का ही यहाँ पे रेट जोड़ा जाएगा। तो टोटल अमाउंट एक पीस का ही आएगा लेकिन आपको actual में कितना क्वांटिटी मिल जाएगा, दो क्वांटिटी। इसी तरह अगर मान लिया जाए आपको 12 क्वांटिटी मिल रहे हैं और प्राइस 10 का ही लग रहा है तो आपको 200 रुपया देना है 20 के हिसाब से। तो आपको टोटल 12 पीस मिल जाएंगे लेकिन प्राइस आपका 10 का ही लगेंगे, यानी दो पीस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। इसे इंटर करके एक्सेप्ट कर लेने हैं। तो ये परचेस की एंट्री हो जाती है। इसी तरह सेल्स करना है तो सेल्स बटन पे क्लिक करेंगे, सेल्स खुलेगा। पार्टी नेम हम फिलहाल कैश डाल लेते हैं और इंटर कर लेते हैं। इंटर करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे सेल्स का एक लेजर चाहिए हो तो लेजर बनाने के लिए क्रिएट ऑप्शन में जाएंगे और एक सेल्स का हम लेजर बना लेंगे। सेल्स का लेजर अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में।
इंटर करने के बाद type of ledger not applicable, GST applicable और सप्लाई में गुड्स को सेलेक्ट करके हम एक्सेप्ट कर लेंगे। नेम ऑफ आइटम रीन का बना हुआ है तो रीन ही सेलेक्ट कर लेते हैं। 12 पीस ही बेच लेते हैं, 10 का प्राइस लेते हैं, 30 रुपये के रेट से 300 आ जाएगा। इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से actual बिल्ड पे काम करते हैं। अगर नॉर्मल चाहिए आपको तो F11 हमें प्रेस करना होगा और actual बिल एंड क्वांटिटी को नो करना होगा। नो करने के बाद कंट्रोल ए बटन से हम इसे सेव कर लेंगे। तो आप अगर सेल्स के यहाँ पे देखेंगे लेज़र में, तो सेल्स के वाउचर में, तो यहाँ पे आपको actual बिल्ड की ऑप्शन अब दिखाई नहीं देगी। यहाँ पे नॉर्मल क्वांटिटी दिखाई देंगे, नॉर्मल क्वांटिटी में बेच पाएंगे। इसी तरह अगर आप परचेज पे भी क्लिक करेंगे तो परचेज में भी क्वांटिटी नॉर्मल ही आपको दिखाई देगी। तो दोस्तों actual बिल एंड क्वांटिटी पे इसी तरह वर्क कर सकते हैं बाई वन गेट वन free के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो घर बैठे इसी तरह के कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।